नमस्कार दोस्तों, मैं rahul mishra और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल my पाठशाला में और Pathshala Railway Exams में। तो फिलहाल आज रविवार का दिन है, लेकिन current affairs आपका आएगा मंगलवार से लेकर रविवार को। सोमवार का आपका current affairs नहीं आएगा, एक दिन हम लोग छुट्टी करेंगे। तो कल आप current affairs का इंतजार मत करना और परेशान मत होना। तो फिलहाल आज की current affairs की ओर चलते हैं और आज की current affairs में आपको कई सारी इंपॉर्टेंट न्यूज देखने को मिलेंगी और बहुत सारी नई नई जानकारियां भी मिलेंगी। लेकिन एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। सबसे पहली जानकारी तो यही है कि आज 21 जून है, यानी कि विश्व योग दिवस है। तो इसके बारे में जो भी घटनाक्रम घटेंगे, आज जो भी प्रोग्राम वगैरह होंगे, उन सभी के बारे में आपको अगले यानी कि नेक्स्ट डे के current affairs में बता दिया जाएगा। लेकिन एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि अभी हाल ही में पीएम स्वनिधि योजना लॉन्च की गई थी। स्ट्रीट वेंडर्स के लिए एक लोन स्कीम है। इसके लिए एक बैंकिंग पार्टनर बनाया गया है, एक एजेंसी को यह जिम्मेदारी सौंपी गई है। वो एजेंसी कौन सी है उसके बारे में आपको पता लगाना है। लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट न्यूज की तरफ चलते हैं। आज की पहली जानकारी में आप सभी को पता है कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, जिसके अभी 5 अस्थायी सदस्यों के चुनाव हुए। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद विश्व की सबसे मजबूत संस्था मानी जाती है, जो विश्व में शांति बहाल करने के लिए संयुक्त राष्ट्र के उद्देश्य को पूरा करती है। इसमें 5 स्थायी सदस्य हैं और जबकि 10 अस्थायी सदस्य होते हैं। प्रत्येक साल 5 स्थायी सदस्य अस्थायी सदस्यों को बदलकर उनकी जगह नए अस्थायी सदस्य को अपॉइंट किया जाता है। और ऐसे में अभी हाल ही में एशिया पैसिफिक क्षेत्र से यानी एशिया प्रशांत क्षेत्र से भारत का चयन हुआ था, क्योंकि भारत अकेला उम्मीदवार था और निर्विरोध भारत को चुना गया है। यह संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत का 8वां कार्यकाल है। इससे पहले भारत 2011-12 में भी इस कार्यकाल को निभा चुका है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत का कार्यकाल जनवरी 2021 से शुरू होगा और 2 साल तक चलेगा। आइए बात करते हैं कि कब भारत को इसकी अध्यक्षता सौंपी जाएगी। यहां पर जितने भी इसके सदस्य होते हैं उन सभी को प्रत्येक माह के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता सौंपी जाती है। भारत के शुरू होने वाले कार्यकाल यानी कि जनवरी 2021 में जो भारत का कार्यकाल शुरू होगा उसमें सबसे पहले ट्यूनिशिया को इसकी अध्यक्षता सौंपी जानी है, जबकि अगस्त 2021 में भारत को इसकी सदस्यता सौंपी जाएगी। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य के तौर पर चुना गया भारत अगस्त 2021 में 15 सदस्यों वाली शक्तिशाली परिषद की जिम्मेदारी निभाएगा, अध्यक्ष पद की जिम्मेदारी निभाएगा। प्रत्येक सदस्य देश बारी बारी से एक माह के लिए परिषद की अध्यक्षता करते हैं। इसके बाद भारत 2022 में भी एक माह के लिए परिषद का अध्यक्ष बनेगा। सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य के तौर पर भारत का 2 वर्ष का कार्यकाल जनवरी 2021 से शुरू हो रहा है। जनवरी 2021 में ट्यूनीशिया संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अध्यक्ष बनेगा। भारत के अलावा इस बार आयरलैंड, मैक्सिको, केन्या और नॉर्वे ने भी अपने अपने क्षेत्रीय यानी कि क्षेत्रों से चुनाव जीता है, वो भी अस्थायी सदस्य बने हैं। भारत सुरक्षा परिषद में नॉर्वे, केन्या, आयरलैंड और मैक्सिको के अतिरिक्त 5 स्थायी सदस्यों चीन, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन और अमेरिका तथा अस्थायी सदस्यों Estonia, Niger, Saint Vincent, Tunisia और वियतनाम के साथ बैठेगा, जबकि बेल्जियम, डोमिनियन गणराज्य, जर्मनी, इंडोनेशिया और दक्षिण अफ्रीका का कार्यकाल इस साल समाप्त हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्यों के बारे में काफी ज्यादा पूछा जाता है कि कौन कौन से संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं यानी परमानेंट मेंबर हैं, तो वह है चीन, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन और अमेरिका, जिनके पास वीटो पावर होती है। वीटो पावर का मतलब यह होता है कि अगर किसी मुद्दे पर सहमति बनानी हो तो पांचों सदस्यों को सहमत होना पड़ेगा, अदरवाइज अगर किसी एक का भी असहमति आ गई, किसी एक ने भी अपना वीटो पावर लगा दिया या मनाही कर दिया, निषेधाधिकार लगा दिया, तो उस बहुमत को या उस सहमति को खारिज करना पड़ेगा और उस पर एक्शन नहीं लिया जा सकेगा। इसे वीटो पावर कहा जाता है। भारत का सुरक्षा परिषद में जाने का सीधा सा मतलब यह है कि अगर भारत सुरक्षा परिषद में चला गया है तो इस क्षेत्र में यानी एशिया प्रशांत क्षेत्र में जो भी उसकी स्थिति है वो और मजबूत होगी, और उसके मजबूत होने का फायदा यह होगा कि भारत का जो रुतबा है, भारत का जो रुआब है पूरे विश्व में, वो कहीं ना कहीं बढ़ेगा। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की बात करें तो इसकी स्थापना संयुक्त राष्ट्र संघ के साथ ही की गई थी 24 अक्टूबर 1945 को। इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका में है और इसका मूल संगठन संयुक्त राष्ट्र है। अध्यक्ष के बारे में आपको अभी बताया कि हर देश का जो प्रतिनिधि होता है, संयुक्त राष्ट्र में भारत के प्रतिनिधि अभी चुने गए हैं TS त्रिमूर्ति। नाम जरूर याद रखिएगा, TS त्रिमूर्ति को अभी हाल ही में संयुक्त राष्ट्र में भारत का प्रतिनिधि चुना गया है। तो बारी बारी से हर महीने अध्यक्षता होती चली जाएगी, रोटेशन में चलता चला जाएगा। तो पूरे कार्यकाल के दौरान भारत दो बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अध्यक्ष बनेगा, एक बार अगस्त 2021 में और फिर उसके बाद 2022 में। अगली जानकारी है, जो तस्वीर आप देख पा रहे हैं ये तस्वीर है अर्जित पटेल की। आरबीआई के गवर्नर रहे, पूर्व गवर्नर रहे अर्जित पटेल को अभी हाल ही में राष्ट्रीय लोक वित्त और नीति संस्थान का चेयरमैन नियुक्त किया गया है। राष्ट्रीय लोक वित्त एंड नीति संस्थान का जो फुल फॉर्म है वो है National Institute of Public Finance and Policy. इसका मेन मोटिव ये होता है कि ये योजना आयोग को या भी जो भी सरकार होती है उसको सलाह देता है वित्तीय प्रबंधन से जुड़ी हुई बातों के बारे में। तो हाल फिलहाल इसके चेयरमैन बनाए गए हैं अर्जित पटेल। आर्थिक शोध संस्थान ने कहा कि अर्जित पटेल 22 जून 2020 को यह पद संभालेंगे। इससे पहले विजय केलकर जी इस पद को संभाल रहे थे, जिनकी जगह अब यहां पर अर्जित पटेल जाएंगे और 1 नवंबर 2014 को संस्थान के चेयरमैन का पद उन्होंने संभाला था। अर्जित पटेल 22 जून 2020 से 4 साल के लिए इस संस्थान के चेयरपर्सन के रूप में जुड़ रहे हैं।
NIPFP यानी कि National Institute of Public Finance and Policy वित्त मंत्रालय, पूर्ववर्ती योजना आयोग और कई राज्य सरकारों द्वारा संयुक्त रूप से स्थापित एक स्वायत्त निकाय है। यह एक स्वतंत्र गैर सरकारी निकाय है और केंद्र सरकार के साथ साथ राज्यों को सलाह देते हुए सार्वजनिक नीति से अनुसंधान करता है और यह बताता है कि कौन सी आर्थिक नीति उनके लिए ज्यादा एग्जीक्यूटिबल है जो आराम से वो चला सकते हैं और राज्य को प्रॉफिट में ला सकते हैं। अर्जित पटेल जी के बारे में बात करें तो अर्जित पटेल जी का जन्म 28 अक्टूबर 1963 को हुआ था। वो सितंबर 2016 में रघुराम राजन जी की सेवानिवृत्ति के बाद आरबीआई का पद ग्रहण किया था। अर्जित पटेल भारतीय रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर के रूप में कार्य कर चुके हैं और 1990 के बाद पहले ऐसे आरबीआई गवर्नर रहे जिन्होंने अपने कार्यकाल से पहले ही इस्तीफा दे दिया था। अपने कार्यकाल से पहले इस्तीफा देते हुए जो इस्तीफे का कारण उन्होंने बताया था वो ऐसा कहा था कि मैं पर्सनल रीजंस की वजह से इस्तीफा दे रहा हूं, मैं काम के बोझ को संभाल नहीं पा रहा हूं या अपनी निजी जिंदगी में कुछ निर्णय लेने थे उन्हें, जिसकी वजह से उन्होंने इस्तीफा दिया था। इसके बाद शक्तिकांत दास आरबीआई के गवर्नर बने, जिन्हें अभी हाल ही में Asia Pacific banker of the year के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। उन्हें Asia Pacific banker of the year का मतलब एशिया पैसिफिक क्षेत्र का सबसे सर्वश्रेष्ठ बैंकर के रूप में चुना गया है। येल यूनिवर्सिटी से पीएचडी करने वाले डॉक्टर अर्जित पटेल 7 जनवरी 2013 को डिप्टी गवर्नर के रूप में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से जुड़े थे। आईडीएफसी लिमिटेड में इससे पहले वो प्रमुख पॉलिसी ऑफिसर भी रह चुके हैं। उनको वित्त, ऊर्जा, इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र में 17 वर्षों का लंबा अनुभव प्राप्त है। उन्होंने ऊर्जा मंत्रालय और आर्थिक मामलों से जुड़े विभाग में भी 1998 से 2001 तक अपनी सेवाएं दी थी। तो अर्जित पटेल जी बने हैं NIPEP के चेयरमैन, यानी कि National Institute of Public Finance and Policy, जिसे राष्ट्रीय लोक वित्त एंड नीति संस्थान भी कहा जाएगा। दो बार मैंने इसलिए रिवाइज कराया ताकि आपको अच्छी तरीके से ये न्यूज याद हो जाए। अगली जानकारी है RIC, Russia India China समूह। इसकी अभी हाल ही में वर्चुअल बैठक होने जा रही है, यानी आभासी बैठक होने जा रही है। वैसे इस बैठक में 3 देश शामिल होंगे, क्योंकि आप सभी को पता है कि भारत और चाइना की सीमा पर तनाव उत्पन्न होने के कारण इस बैठक में भारत के भाग लेने की आशंका घटती चली जा रही थी। लेकिन अभी हाल ही में पता चला कि 23 जून को होने वाली इस बैठक में भारत वर्चुअल यानी आभासी रूप में विदेश मंत्री भाग लेंगे। इस बैठक में भाग लेने का बड़ा मुद्दा यह है कि भारत को इसका मायने भी समझने चाहिए कि ये जो ग्रुप है, जहां भारत और चाइना के बीच में अगर कुछ भी गड़बड़ होता है तो रूस संभाल सकता है, रूस सेतु के रूप में कार्य कर सकता है। फिलहाल ऐसी कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही है कि इस यहां पर यानी कि इस बैठक में भारत और चाइना वाला मुद्दा उठेगा, क्योंकि ये एक त्रिपक्षीय गुट है, यानी कि इसमें 3 देश शामिल हैं, तो इसमें द्विपक्षीय वार्ता नहीं होगी।
द्विपक्षीय वार्ता नहीं होगी, मतलब कि यहां पर दो लोगों में बातचीत नहीं की जाएगी और इसके लिए पहले से आगाह कर दिया गया है कि किन विषयों के बारे में यहां पर बातचीत की जाएगी। ऐसे में मुझे लगता है और जो भी जानकारी जुटाने वाले लोग हैं उनको भी लगता है कि यहां पर जो मुद्दे हो सकते हैं वो कोविड-19 से किसी तरीके से भारत, रूस और चाइना के व्यापार को बचाने के लिए और किसी तरीके से आर्थिक स्थिति सुदृढ़ करने के लिए यहां पर फैसले किए जाएंगे। तो फिलहाल विदेश मंत्रालय के अनुसार भारत 23 जून को रूस भारत चीन की समूह में होने वाली आभासी बैठक में भाग लेगा। RIC त्रिपक्षीय समूह होने के कारण प्राय इसमें द्विपक्षीय मुद्दों पर चर्चा नहीं की जाती है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, भारत भी अपने सीमा विवाद को द्विपक्षीय रूप से हल करने के समर्थन करता है। अतः इस बात की पूरी संभावना है कि भारत अपने सीमा विवादों को RIC की बैठक में न उठाए। क्वाड एक ग्रुप है जिसमें भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया साथ में आते हैं। एक और ग्रुप है जय, जापान, अमेरिका, भारत। इस समूह में भारत को समुद्री शक्ति प्राप्त होती है, जबकि RIC एक ऐसा समूह है जिसमें यूरेशिया के तीन बड़े देश अपने आपस में स्थल साझा करते हैं और आपस में व्यापार साझा करते हैं। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा आपको मैं बताता हूं। पृष्ठभूमि के बारे में बात करें तो RIC समूह का निर्माण ब्रिक्स समूह से बहुत पहले वर्ष 1998 में तत्कालीन रूसी विदेश मंत्री द्वारा किया गया था। हालांकि RIC समूह को उतना महत्व नहीं दिया गया जितना ब्रिक्स समूह को दिया गया है। यद्यपि तीनों देशों के नेताओं द्वारा संयुक्त राष्ट्र महासभा जैसे बड़े बड़े जब भी सम्मेलन होते हैं तो इनके बीच में बैठक जरूर होती है। RIC का महत्व क्या महत्व है भारत के लिए? तीनों देश बहुपक्षीय संस्थानों जैसे संयुक्त राष्ट्र, विश्व व्यापार संगठन और वैश्विक वित्तीय संस्थानों में सुधार का हमेशा समर्थन करते रहे हैं। यहां पर तीनों देशों की सोच एक जैसी है, इसलिए जब भी इनकी बात करेंगे, जब भी अपनी बात करेंगे तो प्रॉपर तरीके से ये एजेंडा सॉल्व करने लायक रहेगा। तीनों देश अंतर्राष्ट्रीय तथा क्षेत्रीय शांति और स्थिरता को बढ़ावा देने के लिए सभी स्तरों पर नियमित रूप से वार्ता का समर्थन भी करते हैं। इसके अलावा तीनों देश ब्रिक्स, शंघाई सहयोग संगठन, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन, ईस्ट एशिया समिट जिसे ईस्ट भी कहते हैं, एशिया यूरोप बैठक, एशिया यूरोप मीटिंग जैसे साझा समूह के माध्यम से आतंकवाद, जलवायु परिवर्तन जैसी वैश्विक चुनौतियों का समाधान करने पर भी सहमत है। तीनों देश एशिया और प्रशांत क्षेत्र की रणनीतिक अवस्थिति के आधार पर वैश्विक शक्तियां हैं और विश्व में अपनी पैठ रखती हैं। लेकिन यहां पर इस ग्रुप में आपको बैलेंस थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा। कैसे? क्योंकि इसमें तीनों का जो इंडिविजुअल परसेप्शन है, तीनों की जो इंडिविजुअल सिचुएशन है वो अलग अलग है। जैसे भारत और रूस के राजनीतिक संबंध बहुत अच्छे हैं, लेकिन इनके बीच में द्विपक्षीय व्यापार और निवेश बहुत कम है। इसके विपरीत भारत और चीन का व्यापार बहुत अधिक है, लेकिन द्विपक्षीय राजनीतिक संबंध अच्छे नहीं चल रहे।
रूस और चीन सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं, जबकि भारत नहीं, अतः यह समूह इस दृष्टि से असंतुलित है। रूस और चीन के पास ज्यादा पावर है। अमेरिका के संबंध में तीनों देशों की नीतियां भी अलग अलग है। रूस और चीन अमेरिका एशिया प्रशांत नीति से बहुत ज्यादा खुश नहीं रहते हैं, जबकि भारत इस संबंध में अमेरिका का समर्थन करता रहता है और अमेरिका की नीति का समर्थन करता है। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो इसका एक सामरिक महत्व ये है कि अगर आप वैश्विक संगठनों की स्थिति में देखें तो ये तीनों मिलकर एक अच्छा रोल निभा सकते हैं। आरआईसी जो ग्रुप है उसके लिए इंपॉर्टेंस है, लेकिन अगर आप पर्सनल लेवल पर देखें कि अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट नजर आता है तो उसमें भारत, रूस और चाइना के बीच में उतना चीजें नजर नहीं आएंगी। जहां भारत और रूस के बीच में राजनीतिक संबंध अच्छे हैं, वहां व्यापारिक संबंध उतने अच्छे नहीं है। भारत और चीन के बीच में व्यापारिक संबंध बहुत अच्छे हैं तो राजनीतिक इतने अच्छे नहीं है। और उधर भारत और उधर रूस और चाइना जो है वो स्थायी सदस्य हैं सुरक्षा परिषद के, यानी उनके पास अनबिलीवली मतलब कि अविश्वसनीय तौर पर उनके पास ज्यादा पावर है और ऐसे में वो भारत का जो पलड़ा है वो उतना भारी नजर नहीं आता। फिलहाल ग्रुप जो है वो भारत के फायदे का ही है और अगर भारत इस बैठक में भाग लेता है तो निश्चित रूप से भारत को अकेला नहीं समझा जाएगा। बाकी दुनिया के जो बाकी देश हैं वो इन तीन देशों को एक तौर पर देख पाएंगे। चलते हैं अगली जानकारी की तरफ। अगली जानकारी है केंद्रीय आवास एवं शहरी मामलों के मंत्री वर्तमान समय में हरदीप सिंह पुरी, उनको आप यहां पर देख सकते हैं, ये मास्क लगाए हुए हैं, ने पीएम स्ट्रीट वेंडर की आत्मनिर्भर निधि के लिए कार्यान्वयन एजेंसी के रूप में संलग्न करने के लिए लघु उद्योग विकास बैंक सिडबी के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। कुछ समय पहले प्रधानमंत्री जी ने यह स्वनिधि योजना लॉन्च की थी, जिसमें स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि योजना है। इसका सीधा सा मतलब यह है कि जो स्ट्रीट वेंडर है 24 मार्च 2020 से जो उससे पहले जो स्ट्रीट वेंडर का काम कर रहे थे, रेहड़ी लगाने का काम कर रहे थे, कहीं फुटपाथ पे दुकानें लगाने का काम कर रहे थे, उन सभी को एक छोटी सी लोन स्कीम दी जा रही है। इस लोन स्कीम की शर्तें बहुत आसान है। सबसे बड़ा पॉइंट यह है कि इसमें जुर्माने का कोई प्रावधान नहीं है। तो ऐसे में आप सोच सकते हैं कि जो स्ट्रीट वेंडर होंगे, हो सकता है कि वो 10,000 रुपए का बिना कोलेटरल वाला लोन ले ले, यानी कि बिना किसी गारंटी के वाला लोन ले ले। 10,000 रुपए में वो अपना काम चलाएं और उसके बाद हो सकता है कि वो लोन वापस ना करें। पहले योजना की बात करते हैं, फिर ड्रॉबैक के बारे में बात करेंगे। योजना में क्या किया जाएगा, जो भी स्ट्रीट वेंडर है उनको 10,000 रुपए की एक लोन राशि दी जाएगी बिना गारंटी के। उन्हें ये एक साल के अंदर वापस करना है। अगर वो एक साल के अंदर वापस कर देते हैं तो 10,000 रुपए पर 7% ब्याज की दर से जो भी रुपए बनेंगे वो सीधे सीधे उनके खाते में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। और अगर उन्होंने समय से ये लोन चुका दिया तो अगले साल वो और ज्यादा लोन के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। लेकिन जो व्यक्ति लोन नहीं चुकाएंगे उन्हें आगे किसी भी भविष्य में किसी भी तरह का कभी भी कोई भी लोन प्राप्त नहीं हो सकेगा। ये इस योजना का ड्रॉबैक है। ड्रॉबैक क्या, आप अच्छी बात कर सकते हैं कि सरकार भी अपने पैसे को सुनिश्चित करना चाहती है।
दूसरी बात यह है कि अगर कोई भी व्यक्ति कोई लोन नहीं चुकाता है तो उसके ऊपर किसी भी तरह का कोई भी जुर्माने का प्रावधान नहीं किया गया है। वो अगर नहीं चुका पाने की स्थिति में है तो भी वो कम से कम कुछ दिन अपना जीविकोपार्जन चला पाएंगे, इसके लिए ये योजना लाई गई है। सबसे बड़ी बात यह है कि लॉकडाउन के दौरान जो उन्होंने थोड़ा बहुत कच्चा माल खरीदा होगा, जैसे मान लीजिए भेलपूरी बनाने वाला है तो उसका पूरा माल खराब हो गया होगा, तो वो दोबारा से अपने इस धंधे को शुरू कर पाएगा, अपने इस जीविकोपार्जन के साधन को शुरू कर पाएगा। तो इस योजना का उद्देश्य जो है ये सड़क विक्रेताओं को 10,000 रुपए तक कार्यशील पूंजी प्रदान करना है जो कोविड-19 लॉकडाउन से प्रतिकूल रूप से प्रभावित हुए हैं। यह ऋण एक वर्ष के कार्यकाल में मासिक किस्तों में चुकाने योग्य है और शीघ्र भुगतान पर 7% प्रति वर्ष की सब्सिडी भी प्रदान की जाएगी। सिडबी के बारे में बात करें तो सिडबी क्योंकि इसे संभालेगा और फंडिंग जुटाएगा। सिडबी का मुख्यालय लखनऊ में है। भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक यानी कि स्मॉल इंडस्ट्री डेवलपमेंट बैंक एक स्वतंत्र वित्तीय संस्था है जो सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योगों के लिए लोन देती है या उनके वृद्धि और विकास के लक्ष्य से इसे स्थापित किया गया था। इसकी स्थापना 2 अप्रैल 1990 में हुई थी और इसके जो वर्तमान समय में हेड है वो है मोहम्मद मुस्तफा। सिडबी की बहन आप कह सकते हैं, सिडबी जैसा ही एक बैंक एग्रीकल्चरल फील्ड में है जिसे नाबार्ड कहा जाता है। इसे कृषि मामलों के लिए और कृषकों को उत्थान करने के लिए बनाया गया था। इसकी स्थापना 12 जुलाई 1982 में की गई थी। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक मुंबई में स्थित है। इसका मुख्यालय कहां स्थित है? मुंबई में। दूसरी बात यह है कि इसमें एक अपॉइंटमेंट अभी हाल ही में की गई है, गोविंद राजुलू चिंटाला यानी कि GR Chintala जी को अभी हाल ही में इसका प्रेसिडेंट यानी कि अध्यक्ष बनाया गया है। ये जरूर याद रखिएगा, वो अपॉइंटमेंट बताने के लिए मैं ये स्लाइड लेके आया हूं। अगली जानकारी है, रिलायंस ने अपने आप को 9 महीने पहले ही कर्ज मुक्त कर लिया है। कल रिलायंस का शेयर सबसे ज्यादा हाई वैल्यू पर फ्लोट हो रहा था, 1689 रुपए की NSE पर यह फ्लोट हुआ है। और इसका सीधा सा मतलब यह है कि जो रिलायंस का शेयर है उसका जो कैप है वो 11 लाख करोड़ रुपए को भी पार कर गया है और इस तरीके से ये पार करने वाली भारत की पहली कंपनी बन गई है जिसके पास इतनी कैपिटल है यानी कि इतनी जमा पूंजी है। और इसके साथ साथ रिलायंस ने अपने आप को पूरी तरीके से शुद्ध ऋण से मुक्त घोषित कर दिया है, यानी कि किसी भी तरह का कोई भी ऋण अब रिलायंस के पास नहीं है। कुछ समय पहले मुकेश अंबानी का स्टेटमेंट आया था कि मैं जियो शुरू करने के पक्ष में नहीं था, लेकिन मेरे बच्चे इसको शुरू करना चाहते थे और अंत में उन्होंने कर दिखाया कि वो अपने पिता से भी ज्यादा काबिल है। रिलायंस ने जियो की बदौलत ही न सिर्फ देश की बड़ी बड़ी कंपनियों की, टेलीकॉम कंपनियों की कमर तोड़ी, जबकि एक नया बाजार भी भारत के अंदर उपलब्ध कराया। इसमें सबसे बड़ा बाजार तो हम और आप इसके उदाहरण हैं। अगर जियो नहीं आया होता तो शायद आप यूट्यूब इतने आराम से नहीं देख पा रहे होते।
आपको हमेशा नेट की फिक्र रहती। तो एक बात तो तय है कि जियो ने भारत में संचार क्रांति उत्पन्न की है, जिसकी वजह से हम नेट उपयोग के मामले में और मोबाइल उपयोग के मामले में विश्व के अग्रणी देशों में आ गए हैं। और हम बहुत कुछ अपने सोशल मीडिया के माध्यम से और बहुत कुछ अपने यूट्यूब और इन तरह की चीज़ों के माध्यम से सीखते हैं। लेकिन फिलहाल वहीं कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ चीज़ें भी हो जाती हैं, जैसे मेरा जो सारा टिकटॉक की तरफ है, बहुत सारा समय भी बर्बाद करते हैं। तो फिलहाल मुंबई स्थित भारतीय बहुराष्ट्रीय multinational company Reliance industry limited 19 june 2020 को 150 अरब डॉलर के मूल्य को छूने वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई है। रिलायंस यह उपलब्धि हासिल करने वाली पहली बार भारतीय कंपनी बनी है। कंपनी ने मार्च 2021 को अपने लक्ष्य से आगे शुद्ध ऋण मुक्त रखने की बात की थी और 9 महीने पहले ही इसे हासिल कर लिया है। इस घोषणा के बाद रिलायंस के शेयर में काफी तेजी देखी गई। 31 मार्च 2020 को रिलायंस का जो ऋण 1,61,035 करोड़ रुपए था, वो लॉकडाउन के बावजूद 58 दिनों की अवधि में रिलायंस इंडस्ट्री ने 1,68,818 करोड़ रुपए से अधिक जुटाए हैं और इसमें कम से कम 9 नई इन्वेस्टमेंट कंपनियों के जरिए ये पैसा हासिल किया है। तो रिलायंस बनी है 150 अरब डॉलर के मूल्य को छूने वाली पहली कंपनी। अगली जानकारी है सौरव गांगुली और सुनील छेत्री जी को अभी हाल ही में JSW cement ने सौरव गांगुली और सुनील छेत्री को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। सीमेंट ब्रांड ने एक नया मल्टीमीडिया मार्केटिंग अभियान लीडर्स चॉइस भी लॉन्च किया, जिसमें दोनों स्पोर्ट्स आइकन को शामिल किया गया है। JSW cement का बहुमीडिया विपणन अभियान लीडर्स चॉइस एक बेहतर कल के लिए एक ठोस आधार बनाने वाली विचारधारा को बढ़ावा देता है। सौरव गांगुली पूर्व भारतीय क्रिकेटर और भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान हैं, वर्तमान में भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान रहे हैं। वह वर्तमान में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में भी कार्य कर रहे हैं, जबकि सुनील छेत्री भारतीय राष्ट्रीय फुटबॉल टीम और बेंगलोर FC के कप्तान हैं। साथ साथ इस बार वो AIFF द्वारा फुटबॉलर ऑफ the year के अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। साथ ही में सुनील छेत्री को इस बार पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। अगली जानकारी है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने 2020 में दो टेक्नोलॉजी कंपनियों को शीर्ष कंपनी में शामिल किया है। तो 20वीं 100वीं टेक्नोलॉजी पायनियर यानी कि 100 विश्व की अच्छी टेक्नोलॉजी कंपनी में दो कंपनियां शामिल की गई हैं। एक का नाम है जेस्ट मनी और एक है स्टेलैप। जेस्ट मनी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित डिजिटल एक भारतीय लैंडिंग प्लेटफॉर्म है जो लाखों लोगों को किफायती ऋण सुविधा प्रदान करती है। जबकि स्टेलैप्स की बात करें तो भारत के data lead internet of things पर आधारित स्टार्टअप प्लेटफॉर्म है जो डेयरी आपूर्ति श्रृंखला के डिजिटली कारणों से जुड़ी हुई है। तो यहां पर आपको याद रखना होगा कि WEF यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने दो भारतीय कंपनी को शीर्ष 100 कंपनियों के अंदर शामिल किया है टेक्नोलॉजी पर आधारित, जिनमें से एक है जेस्ट मनी और एक है स्टेलैप्स। अगली जानकारी है अभी भारत ने क्लाइमेट क्राइसिस के ऊपर एक रिपोर्ट जारी की है। यह पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा जारी की गई रिपोर्ट है। इस रिपोर्ट को कहा गया है assessment of climate change over the Indian region, अर्थात भारतीय क्षेत्र पर जलवायु परिवर्तन का आकलन तैयार किया गया है और कुछ इस तरीके से एक आकलन आया है। इस रिपोर्ट में बताया गया कि 1901 से लेकर 2018 के दौरान भारत का औसत तापमान 0.7 डिग्री सेल्सियस बढ़ा है।
इस तापमान का बढ़ने का जो प्रमुख कारण है वो ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन है। साथ ही 2099 तक भारत के तापमान में वृद्धि से संबंधित दो अलग अलग परिदृश्यों की भविष्यवाणी की है। अगर हम सबसे अच्छा केस माने, यानी हम बिल्कुल भी पर्यावरण उत्सर्जन को संभाल लें और अच्छे तरीके से हम काम करते रहें, तो भी भारत का तापमान अगले आने वाले 2099 तक 2.7 डिग्री सेल्सियस बढ़ेगा ही बढ़ेगा। जबकि अगर हम सबसे खराब स्थिति की बात करें, यानी कि हम जैसे चल रहे हैं वैसे ही चलते रहेंगे, तो 4.4 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ जाएगा। मानसून के बारे में भी यह पता चला है कि प्रदूषण फैलाने वाले एरोसेल, जिन्हें ब्राउन क्लाउड कहा जाता है, की वजह से 1951-2015 के बीच उत्तर भारत में 6% वर्षा कम हो गई है। आगामी दशकों में मानसून और अधिक चरम होने पर उम्मीद है, यानी और ज्यादा इसके खराब होने की उम्मीद है। इसके अलावा 1976-2005 की तुलना में अप्रैल जून हीट वेव 2099 तक 4 गुना अधिक होने की संभावना है। यानी आप ऐसा सोच सकते हैं कि जो अभी हम 40-45 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर तक मैक्सिमम जाते हैं, या कभी कभी 49 तक जाते हैं, 50 भी होता है, वो मैक्सिमम जाने लगेगा 70 तक। 70 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर हमको देखने को मिल सकता है 2099 में। बहुत भयावह स्थिति होगी। और रिपोर्ट में बताया गया कि मुंबई के पास समुद्र का स्तर प्रति दशक 3 सेंटीमीटर की दर से बढ़ रहा है और बंगाल में यह 5 सेंटीमीटर प्रति दशक के अनुसार बढ़ रहा है। यानी कि हर 10 साल में 5 सेंटीमीटर समुद्र तल जो है वो बंगाल में ऊपर आ रहा है और हर 10 साल में 3 सेंटीमीटर समुद्र तल मुंबई में ऊपर आ रहा है। साथ ही यह भी उल्लेख किया गया कि 1951-2015 के दौरान बंगाल की खाड़ी और अरब सागर सहित हिंद महासागर में सतह का तापमान 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ गया है, जो कि वैश्विक औसत से कहीं ज्यादा है। इसके अतिरिक्त यह भी दर्शाया गया कि गर्म दिनों में रातों की आवृत्ति 55% और 70% तक बढ़ने की संभावना है। फिर मैं पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय की वेबसाइट पे गया ये देखने के लिए वर्तमान समय में इसको संभाल कौन रहे हैं, तो डॉक्टर हर्षवर्धन, केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री, उनके पास विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी और पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय भी है, जबकि वर्तमान समय में इसके सचिव हैं डॉक्टर एम राजीवन। अगली जानकारी की तरफ चलते हैं। एक सत्यभामा नाम का एक पोर्टल लॉन्च किया गया है खान मंत्रालय द्वारा। किसी भी पोर्टल को लॉन्च करने का जो सीधा मकसद होता है कि निगरानी प्रणाली को अच्छे तरीके से मजबूत करना, क्योंकि वेबसाइट के जरिए बहुत सारी जानकारी कुछ क्लिक में ही हासिल की जा सकती है और ऐसे में पोर्टल को अच्छे तरीके से मेंटेन करना जिम्मेदारी बन जाती है। और इसके जरिए हमें यह पता चल सकेगा कि खाना जो खान हो रहा है, यानी कि जो माइनिंग वगैरह हो रही है, उसमें किस तरीके के कार्य हो रहे हैं। तो ऐसे में केंद्रीय कोयला और खान और संसदीय मामलों के मंत्री प्रहलाद जोशी, कौन है केंद्रीय कोयला खान मंत्री? वो है प्रहलाद जोशी ने R&D portal launch किया है, जिसे कहा गया साइंस एंड टेक्नोलॉजी योजना for Atmanirbhar Bharat in mining advancement, जिसे सत्यभामा नाम दिया गया है। सत्यभामा याद करें तो श्री कृष्ण जी की पत्नी थी, उनको 10 पुत्र प्राप्त हुए थे। तो यहां पर जो मुझे याद आ रहा है कि श्री कृष्ण की पत्नी का नाम भी सत्यभामा था।
पोर्टल को खान मंत्रालय के विज्ञान और प्रौद्योगिकी कार्यक्रम की योजना के लिए लॉन्च किया गया है और नए लॉन्च किए गए पोर्टल से योजना के क्रियान्वयन में दक्षता बढ़ेगी। साथ ही यह परियोजना की ऑनलाइन निगरानी और धन अनुदान के उपयोग को किस तरीके से परियोजना में खर्च किया जा रहा है इसके बारे में और जो भी कॉन्ट्रैक्ट वगैरह होंगे उनको प्रॉपर ऑनलाइन लिया जा सकेगा। कुछ दिन पहले ही, 2 दिन पहले ही प्रधानमंत्री जी ने 41 कोल ब्लॉकों की ऑनलाइन ऑक्शन की बात की थी और उसको शुरू भी कर दिया। R&D portal Satyabhama को राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र यानी कि नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर द्वारा अटैच किया गया है। अगली जानकारी है उमीफेनोविर औषधि। उमीफेनोविर औषधि जो है ये एक कोविड-19 से लड़ने के लिए एक औषधि निर्धारित की गई है। वैसे आपको ये भारत में नहीं मिलेगी, लेकिन अब इसको भारत में भी बनाया जाएगा। ये रूस में मिलती थी। वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद CSIR के तहत केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान CDRI आपका लखनऊ में है, नोट कर लेना। कभी कभी ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये संस्थान कहां पर है, तो केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहां पर है? लखनऊ में है। कोविड-19 के उपचार हेतु उमीफेनोविर नाम की एक औषधि के नैदानिक परीक्षण के लिए औषधि महानियंत्रक यानी कि drug controller general of India द्वारा अनुमति मिल गई है। यह परीक्षण कैसे किया जाएगा? यादृच्छिक, डबल ब्लाइंड और प्लेसिबो नियंत्रित होगा, ताकि यह पता चल सके कि उमीफेनोविर की प्रभावकारिता, सुरक्षा और सहनशीलता का परीक्षण किया जाएगा। किसी भी दवा का परीक्षण जो है वो अलग अलग तरीके से किया जाता है। यहाँ पर जो टेक्निक यूज की जा रही है उसके लिए रैंडमनेस ली जाएगी, डबल ब्लाइंड लिया जाएगा और प्लेसबो नियंत्रित, प्लेसबो कंट्रोल्ड होगा। इसका मतलब क्या होता है बहुत अच्छे से समझाता हूं। देखिए, रैंडमनेस का मतलब यह होता है कि किसी भी ग्रुप से चुन लिया जाएगा, कहीं से भी कुछ लोगों को चुन लिया जाएगा, उनके ऊपर परीक्षण के लिए उनको इकट्ठा किया जाएगा, फिर उन्हें ग्रुप में बांट दिया जाएगा। इसके बाद डबल ब्लाइंड होगा। डबल ब्लाइंड का मतलब यह होगा कि कोई किसी को नहीं जानेगा कि अगर मान लीजिए सैंपल लिए गए, ये सैंपल किसका है पता नहीं, इसको चेक कौन करेगा पता नहीं, बस ये चेक किया जाएगा कि इसमें कोविड-19 है या नहीं। आप समझ गए। एक ग्रुप लिया जाएगा, उसमें किसको कोविड-19 है ये पता नहीं चलेगा, लेकिन हां उस ग्रुप में किसी ना किसी को कोविड-19 है ये हो जाएगा। ऐसा इसलिए क्योंकि कभी कभी बीमारी के लक्षण कुछ ऐसे होते हैं जो शारीरिक कम मानसिक ज्यादा होते हैं। जैसे ही एक बहुत अच्छा प्यारा सा लक्षण है, अगर मैं कहूं कि जरा चेक करिए कहीं आपको सांस लेने में तकलीफ तो महसूस नहीं हो रही है, तो जैसे ही आपका ध्यान सांस में जाएगा यानी कि आपके श्वास में जाएगा, आपको लगने लगेगा कि हाँ आपको थोड़ी थोड़ी सी तकलीफ हो रही है। थोड़ा सा माहौल बना दिया जाए तो आपको पक्का लगने लगेगा कि हाँ सांस लेने में तकलीफ होने लगी है। एक छोटी सी कहानी मुझे याद आ रही है, मैं सुनाना चाहूंगा।
तो फिलहाल डबल ब्लाइंडेड, इससे ये पता किसी को पता नहीं चलेगा, कहानी पर अभी आते हैं, किसी को ये पता नहीं चलेगा कि कौन चेक कर रहा है कौन नहीं चेक कर रहा है। मतलब कि ना तो ये पता चलेगा ये किसका है, सैंपल किसका है और इसको सैंपल को किसने, इससे मतलब आपस में एक दूसरे डिपेंडेंसी खत्म हो जाएगी। डिपेंडेंसी खत्म हो जाएगी मतलब जो रिजल्ट आएंगे उसके प्रभावित होने की जो संभावना है वो कम हो जाएगी। I think आप समझ गए होंगे डबल ब्लाइंड का मतलब। तीसरा पॉइंट आता है प्लेसिबो। प्लेसिबो इफेक्ट है मेडिकल की लाइन में, मेडिकल क्षेत्र में प्लेसिबो इफेक्ट होता है। मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाता हूं, उससे आपको समझ में आएगा प्लेसिबो इफेक्ट क्या होता है। एक बार एक योद्धा होता है, उसको तलाश होती है मोक्ष की, इनलाइटनमेंट की, मतलब कि बस दुनिया से मैं एकदम मोक्ष प्राप्त हो जाए। क्योंकि वो योद्धा होता है तो अपना कर्म नहीं छोड़ रहा होता है, कर्म वो लगातार कर रहा होता है, लेकिन वो लगातार मोक्ष के लिए भागता रहता है। ऐसे ही एक युद्ध करके वो आ रहा होता है रास्ते में, वो थक जाता है, बहुत ज्यादा प्यास लगती है, अंधेरा हो जाता है, उसको कुछ समझ में नहीं आता। तो ऐसे ही चलते चलते उसका पैर एक जगह गोल गोल चीज से टकराता है। वो देखता है कि उसमें कोई लिक्विड भरा हुआ है, वो गोल चीज को उठाता है और उसको लगता है कि ये मटका है और उसको पी जाता है। पीने के बाद उसको जो पानी है उसका स्वाद थोड़ा सा अजीब सा लगता है, लेकिन फिर भी क्योंकि प्यास इतना लगी होती है कि वो पानी फिर भी पी जाता है और फिर वहीं पर आराम करके सो जाता है। जब सुबह उठता है तो देखता है कि वो जो मटका था वो मटका नहीं था, वो एक कंकाल था और उसके अंदर खून भरा हुआ था, लेकिन फिर भी वो जीवित रहता है। That is called placebo effect. Placebo effect का मतलब ये होता है कि अगर उसको पहले ही पता चल जाता कि ये मटका है, ये मटका नहीं है कंकाल है, तो वो शायद ना पी पाता और वो मर जाता वहां पे प्यास की वजह से। यहां पर कहानी का सार ये निकलता है कि जो कुछ है वो आपके मन में है। एक डॉक्टर साहब थे, उनके पास एक मरीज आता है और वो उनसे कहता है कि साहब हमें कई दिन से सरदर्द हो रहा है, बहुत दिन से परेशान हूं, क्या करें। तो वो उनके कहते हैं आप चेकअप करवा लीजिए। वो उनका पूरा चेकअप करवाते हैं। चेकअप करने के बाद वो उनको कुछ दवाइयां देते हैं रंग बिरंगी सी। वो रंग बिरंगी सी दवाइयां एक हफ्ते तक खाते हैं और ठीक हो जाते हैं। वापस आते हैं डॉक्टर पास के बाद खुशी खुशी कि सर डॉक्टर साहब ये बता दीजिए वो दवा का नाम क्या था, बहुत बढ़िया दवा दी आपने, लेकिन दवा का नाम मुझे बता दीजिए। तो डॉक्टर ने कहा वो दवा नहीं था, वो जेम्स की गोली थी चॉकलेट वाली। कहें डॉक्टर आपने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? जब हमने आपकी रिपोर्ट देखी तो पता चला आपको कोई बीमारी है ही नहीं, आप खुद से परेशान थे, आपका जो सरदर्द था वो शारीरिक ना होकर के वो मानसिक था, और ऐसे सरदर्द में आपका वो मन से निकालना, मतलब जो बीमारी आपको नहीं कैसे निकाला जाए, जो बीमारी आपको नहीं है उसको कैसे निकाला जाए, उसको निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, मुझे आपके मन का इलाज करना पड़ा। तो मैंने मानसिक रूप में आपको वो प्लेसिबो इफेक्ट दिया। इसे मेडिकल लाइन में प्लेसिबो इफेक्ट कहते हैं। और प्लेसिबो टेस्टिंग कैसे की जाती है, इसमें एक ग्रुप को दो अलग अलग भागों में बांट दिया जाता है। कुछ लोगों को प्लेसिबो दिया जाता है, यानी उन्हें दवाई के नाम पर झूठी गोलियां दी जाती हैं जिनमें कोई भी केमिकल सब्सटेंस नहीं होता, और कुछ लोगों को उमीफेनिविर दी जाएगी ताकि ये देखा जा सके कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि दोनों के अंदर सेम इफेक्ट आ रहा है। अगर मान लो वो भी ठीक होने लगे, ये भी ठीक होने लगे, तो ये मामला इसका ये दर्शाएगा कि यूमीफेनिविर का कोई फायदा नहीं है। आप उन्हें यूमीफेनिविर की जगह अगर कोई और गोली भी दे देते तो भी वो सही हो जाते, क्योंकि ये बीमारी उनके अंदर मानसिक तौर पर है। तो इस तरह के जो इफेक्ट है उसे प्लेसिबो इफेक्ट कहता है। प्लेसिबो का एक उल्टा होता है नोसिबो इफेक्ट, क्योंकि जब ये काम नहीं करता तो उसका अपोजिट इफेक्ट नोसिबो इफेक्ट कहलाता है। माफी चाहूंगा थोड़ा सा इधर उधर निकल गया, लेकिन प्लेसिबो आपको समझाना चाह रहा था इसीलिए। यूमीफेनिविर की बात करें, फेनोविर की बात करें, तो मानव कोशिकाओं में वायरस के प्रवेश को रोकेगी, साथ साथ ये इम्यून सिस्टम को भी अच्छा करती है और जहां कहीं भी इन्फ्लुएंजा के केस देखने में आए हैं वहां पर इस दवा ने बहुत अच्छा काम किया है। उमीफेनिविर मुख्य रूप से इन्फ्लुएंजा के इलाज के लिए चीन और रूस में उपलब्ध है। हालांकि ये कोविड-19 के रोगियों के लिए इसके संभावित उपचार के तौर पर इसे देखा जा रहा है, लेकिन इसके अलावा ये और कहीं पर भी विश्व में नहीं पाई जाती। अब ऐसे में हमारा जो CDRI है वो इसे डेवलप करने जा रहा है, क्योंकि इसको बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल है वो हमारे पास उपलब्ध है। बस इसको बनाने के लिए हमें ड्रग कंट्रोलर जनरल की अनुमति चाहिए थी, जो वर्तमान समय में आपके VS Somani जी हैं। VS Somani ji appointed किए गए हैं अभी हाल ही में drug controller general of India, और ये new drug controller general of India है। ये आपके हेड है सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन के, CDSCO के, which is the responsible for ensure quality drug supply across the country, यानी कि पूरे देश में एक अच्छी क्वालिटी की दवा सप्लाई हो, उसकी पूरी जिम्मेदारी इनके ऊपर होती है। तो हाल फिलहाल उम्मीद करता हूं ये दवा आपको समझ में आ गई होगी। दवा का नाम है ओमीफेनोविर। ओमीफेनोविर मैं भी याद कर रहा हूं क्योंकि बार बार नाम भूल जा रहा हूं, ओमीफेनोविर। इसके अलावा एक और दवा चर्चा में आई थी हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन, जो कि मलेरिया की दवा है, उसको भी कोविड-19 के उपचार के तौर पर देखा गया था। अगली जानकारी है क्वांटम उपग्रह आधारित संचार प्रणाली। पूरे विश्व में क्वांटम कम्युनिकेशन अगर कोई कर पा रहा है ढंग से तो वो है आपका चाइना। क्यों क्वांटम कम्युनिकेशन की जरूरत पड़ी? एक्चुअल में हमारा जो बेसिकली कम्युनिकेशन होता है, जो इंटरनेट है, वो ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन के थ्रू चल रहा है, और जो हमारा फोन वगैरह पे बातचीत हो रही है वो आपका सैटेलाइट कम्युनिकेशन के थ्रू चल रहा है। ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन में हम लोग लेजर टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं, यानी लाइट रे का इस्तेमाल करते हैं, जबकि आपके सैटेलाइट कम्युनिकेशन में हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का इस्तेमाल करते हैं। इसमें से ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन जो है वो थोड़ा सा सेफ है, जबकि सैटेलाइट कम्युनिकेशन बिल्कुल भी सेफ नहीं है। उसमें सेम फ्रीक्वेंसी को ट्रेस किया जा सकता है, और अगर भारत की मिलिट्री किसी से बात कर रही है, किसी से गुप्त बातचीत कर रही है, तो उसको सुना जा सकता है। ऐसे में ये सुरक्षा कारणों से ठीक नहीं है, खासकर सैन्य अभियानों के लिए। इस डर की वजह से चीन ने क्वांटम टेक्नोलॉजी पे काम करना शुरू किया और आज विश्व में क्वांटम कम्युनिकेशन में आगे आया।
क्या डिफरेंस है क्वांटम कम्युनिकेशन में और नॉर्मल कम्युनिकेशन में? बहुत छोटी सी लाइन में समझाता हूं। नॉर्मल कम्युनिकेशन हम लोग करते हैं डिजिटल फॉर्म में, जिसे हम लोग बिट कहते हैं। जो सबसे छोटी इंफॉर्मेशन इकाई होती है, the least information unit is called bit, जो 0 और 1 के रूप में कंप्यूटर में रिप्रेजेंट की जाती है। 0 का मतलब होता है वहां पे बिल्कुल भी वोल्टेज नहीं है और 1 का मतलब है 5 वोल्ट अराउंड वोल्टेज वहां पर पाया जा रहा है। लेकिन जब हम क्वांटम का इस्तेमाल करते हैं, quanta is a light particle, जिसे हम फोटॉन भी कहते हैं। फोटॉन के समूह को ही क्वांटा कहा जाता है। पैकेट होता है, इंफॉर्मेशन का पैकेट। इसमें जिस तरीके का ओरिएंटेशन होता है, जिस तरीके का इसका स्पिनिंग होता है, उसके आधार पर 0 और 1 को डिसाइड किया जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह होती है, क्वांटम कम्युनिकेशन एक इस तरह का कम्युनिकेशन होगा। Let us suppose मैं आपको कुछ ट्रांसमिट करना चाहता हूं, तो मैं आपको एक क्वांटा ट्रांसमिट नहीं करूंगा, मैं एक जैसे दो क्वांटा आपको ट्रांसमिट करूंगा। इन दोनों क्वांटा को आपस में जुड़वा भाई बोला जाता है, जिन्हें क्यूबिट भी आप कह सकते हो। ये आपस में जुड़े हुए होते हैं, अगर आप एक में चेंज करोगे तो ये भी अपने आप चेंज हो जाएगा। अब होगा क्या, हम दो अलग अलग चैनल से आपके साथ कम्युनिकेशन करेंगे, एक ऐसे करेंगे, एक ऐसे करेंगे। Let us suppose इस चैनल पे किसी ने इंटरसेप्ट कर दिया, इस चैनल पे कोई चोर आ गया या कोई ऐसा व्यक्ति आ गया जो हमारी बातचीत सुनना चाहता है। क्या होगा, ये क्वांटा जो आपके पास जा रहा था ये इसके पास चला गया। जैसे ये किसी और के पास जाएगा, इस क्वांटा की प्रकृति चेंज हो जाएगी, क्योंकि इसमें डिले बढ़ जाएगा, क्योंकि ये किसी और के थ्रू होकर आपके पास आ रहा है, ये डायरेक्ट आपके पास आ रहा है। अब आपने हमने जो भेजा वो आपके पास नहीं पहुंचा, पलट के पहुंचा। क्यों? क्योंकि ये गुण है क्वांटा का, अगर ये वैल्यू चेंज होगी तो इसकी अपने आप चेंज होगी। ये क्वांटम कम्युनिकेशन का बेसिक प्रिंसिपल है। मैं बहुत डिटेल वाली चीज आपको बहुत सिंपल लैंग्वेज में समझाने की कोशिश कर रहा हूं। आप समझ जाओगे कि हाँ, बीच में किसी ने हमारी बातचीत सुन ली है और आप अपना जो भी इंफॉर्मेशन भेज रहे थे उसको रोक दोगे। ये बेसिक था। अब बात करते हैं क्या जनरल नॉलेज के हिसाब से है। तो चीनी वैज्ञानिकों ने एक अध्ययन दल ने अभी हाल ही में मिसियस नाम का एक क्वांटम उपग्रह प्रयोग किया और ऐसा विश्व में पहली बार हुआ है कि क्वांटम इंटेंगलमेंट का ही मतलब होता है कि दो क्वांटा आपस में एक जैसी स्थिति पर होते हैं और एक यहां पर जा रहा है, एक इंफॉर्मेशन यहां पर आ रहा है, एक क्वांटा यहां पे जाएगा, यहां पे क्वांटा जाएगा, फिर दोनों क्वांटा मैच कराए जाएंगे। अगर दोनों के बीच में डिफरेंस आ गया या परेशानी हो गई, कुछ बदल गया, तो हम समझ जाएंगे कि हां मामला गड़बड़ है। इसका मतलब कहीं ना कहीं हमारी बातचीत जो हुई वो इंटरसेप्ट हुई है। तो क्वांटम इंटेंगलमेंट का मतलब होता है कि दो क्वांटा एक जैसे होंगे, अगर दोनों का जुड़ाव होगा, अगर एक को थप्पड़ पड़ेगा तो दूसरे को भी थप्पड़ महसूस होगा, इसे जुड़वा कहा जाता है। आधारित लंबी दूरी के बीच क्वांटम क्रिप्टोग्राफी, इस तरह से इंफॉर्मेशन को भेजने को क्रिप्टोग्राफी कहा जाता है। क्रिप्टोग्राफी का मतलब होता है किसी और भाषा में उसको कन्वर्ट कर देना ताकि कोई उसे बीच में डिकोड ना कर सके। बहुत ज्यादा डिटेल में चला जाऊंगा मैं, फिर टेक्निकल हो गया, समझ में आया कि नहीं आया? मैं जो समझाना चाहता हूं वो समझ गए। मैं बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहता, बहुत ज्यादा टेक्निकल हो जाएगा तो परेशानी जैसी महसूस होगी। क्रिप्टोग्राफी एक सिंपल मतलब है यार कि मैं किसी और लैंग्वेज में बोलूं और वो लैंग्वेज आपको पता हो। जैसे हम दोनों यहां पर खड़े हुए हैं, हम दोनों चाइनीज जानते हैं, हम दोनों चाइनीज में बात कर रहे हैं, एक तीसरा आदमी हिंदी जानता है, वो चाइनीज नहीं जानता, तो वो हमारी बातचीत नहीं समझ पाएगा। लेकिन अगर हम हिंदी में बात करेंगे तो तीनों समझ ले जाएंगे। तो मैं अपने हिंदी वाले शब्दों को चाइनीज में कन्वर्ट करके उसको भेज रहा हूं, वो चाइनीज वाले शब्दों को पकड़ के हिंदी में कन्वर्ट कर ले रहा है। इस तरीके से कोडिंग डिकोडिंग जो होती है उसे क्रिप्टोग्राफी कहा जाता है। मतलब किसी और लैंग्वेज को क्रिप्ट कर देना, इनक्रिप्ट कर देना, उसको बदल देना, उसका स्वरूप बदल देना। फिलहाल सफलतापूर्वक स्थापित किया गया है, जो क्वांटम दूरसंचार के व्यवहारिक इस्तेमाल में एक महत्वपूर्ण प्रगति माना जा रहा है। और आगे आने वाले समय में अगर ये टेक्नोलॉजी आगे जाती है, बहुत बड़ी टेक्नोलॉजी है क्योंकि ये लाइट पार्टिकल होते हैं और ये लाइट की गति से चलते हैं, और ऐसे में एक बहुत तेज इंटरनेट आपको आगे आने वाले भविष्य में दिखाई देगा। क्वांटम टेक्नोलॉजी अगर पॉसिबल हुई तो बहुत कुछ पॉसिबल होगा, बहुत कुछ फिलहाल पॉसिबल है और कुछ चीजें की जा सकती हैं, जैसे कि क्वांटम कम्युनिकेशन किया जा पा रहा है। पान जियानबी, इनका नाम जरूर याद रखिएगा, ये क्वांटम के पितामह कहा जाते हैं और नेतृत्व वाली एक ऑपरेटिंग टीम ने क्वांटम तकनीक की दिशा में सफलता प्राप्त की है और इसके लिए उन्होंने जो सैटेलाइट लॉन्च की उसका नाम है मिसियस। मिसियस उपग्रह के माध्यम से मूल ग्राउंड स्टेशन जो एक दूसरे से 1200 किलोमीटर की दूर पर स्थित है के मध्य इंटेंगलमेंट क्वांटम क्रिप्टोग्राफी को सफलतापूर्वक स्थापित किया गया है। इंटेंगलमेंट फोटॉन आपस में संबंधित हल्के कण होते हैं जिनके गुण आपस में संबंधित रहते हैं। यदि किसी एक फोटॉन में हेराफेरी की जाएगी तो इसका प्रभाव आपको दूसरे फोटॉन पर दिखाई देगा। मिसियस विश्व का प्रथम क्वांटम संचार उपग्रह है जिसे 2016 में लॉन्च किया गया था। उपग्रह का नाम प्राचीन चीनी दार्शनिक मोजी के नाम पर रखा गया है। तो चीन क्वांटम टेक्नोलॉजी को प्रयोग करने वाला पहला देश। न्यूज फटाफट, सुप्रीम कोर्ट ने जगन्नाथपुरी की रथ यात्रा पर लगा दी है रोक। सुप्रीम कोर्ट ने कोरोना वायरस महामारी की वजह से 23 जून को होने जा रही ऐतिहासिक वार्षिक जगन्नाथपुरी रथ यात्रा पर रोक लगा दी है। कोर्ट ने कोरोना वायरस संक्रमण के चलते भगवान जगन्नाथ की यात्रा पर रोक लगाई है। सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश S.A. Bobde, justice Dinesh Maheshwari और जस्टिस A.S. Bopanna की बेंच ने 18 जून 2020 को इस मामले की सुनवाई करते हुए कहा कि जनहित और लोगों की सुरक्षा को देखते हुए इस साल रथ यात्रा की इजाजत नहीं दी जा सकती है। ये करीब 3 सदियों में पहला मौका है जब इस वार्षिक रथ यात्रा का आयोजन नहीं किया जाएगा। रिपोर्ट के अनुसार आखिरी बार 284 साल पहले सन 1733 से 1735 के बीच रथ यात्रा नहीं हो सकी थी, क्योंकि उस समय तकी खान ने पवित्र मंदिर पर हमला किया था और मूर्ति को किसी और पर स्थान पर रखना पड़ा था। तो जगन्नाथपुरी यात्रा नहीं देखने को मिलेगी। अगली जानकारी है, मणिपुर ने 19वां महान जून विद्रोह दिवस मनाया। 19वां महान जून विद्रोह दिवस 18 जून को मणिपुर के केक रूपत में मनाया गया है। मणिपुर की क्षेत्रीय अखंडता की रक्षा के लिए जून 2001 में अपनी जान गंवाने वाले 18 व्यक्तियों की श्रद्धांजलि और सम्मान देने के लिए हर साल 18 जून को यह दिवस मनाया जाता है। इस अवसर पर 18 शहीदों के परिवार के सदस्यों, कुछ संगठनों, नेताओं ने मणिपुर के केकरूप पर 18 लोगों को पुष्पांजलि और सम्मान दिया।
विश्व शरणार्थी दिवस हर साल 20 जून को मनाया जाता है। यूनाइटेड नेशन हर साल 20 जून को विश्व स्तर पर विश्व शरणार्थी दिवस मनाता है। विश्व शरणार्थी दिवस 2020 का उद्देश्य दुनिया को यह याद दिलाना है कि शरणार्थी हर कोई समाज के प्रति योगदान करने में सक्षम है और हर एक्शन अधिक समावेशी और समान दुनिया को बनाने का प्रयास करता है। इस बार की जो थीम है वो है एवरी एक्शन काउंट। अब बारी है आज के हमारे वन लाइनर की। अगर 2021 में किस देश के संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष के रूप में नामित किया जाएगा तो वह है भारत। किस संस्था को पीएम स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि के लिए कार्यान्वयन एजेंसी के रूप में चुना गया है तो वह है सिडबी। कौन सी कंपनी भारत की 150 अरब डॉलर के मूल्य की कंपनी बन गई और हाल ही में शुद्ध ऋण मुक्त भी हो गई है तो वह है रिलायंस इंडस्ट्रीज। किसको राष्ट्रीय लोक वित्त नीति संस्थान का चेयरमैन नियुक्त किया गया है? उर्जित पटेल। रूस भारत चीन के समूह में होने वाली आभासी बैठक में भारत की तरफ से कौन भाग लेगा तो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर यानी कि विदेश मंत्री सुब्रमण्यम जयशंकर। जेएसडब्ल्यू सीमेंट ने सौरव गांगुली और सुनील छेत्री को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। 20वीं सदी में 100 टेक्नोलॉजी पायनियर्स कंपनी की लिस्ट में दो भारतीय कंपनियों जेस्ट मनी और स्टेलैप्स को शामिल किया गया है। किसने R&D portal Satyabhama की शुरुआत की है तो केंद्रीय कोयला खान और संसदीय मंत्री मामलों के मंत्री। किस देश के वैज्ञानिकों के लिए एक अध्ययन दल ने मिशियस क्वांटम उपग्रह का प्रयोग कर विश्व में पहली बार क्वांटम इंटेंगल पर आधारित लंबी दूरी के बीच क्वांटम क्रिप्टोग्राफी की सफलता प्राप्त किया है तो वह है चाइना। विश्व शरणार्थी दिवस 2020 का विषय क्या है? Every action count. अगर 2021 के लिए किस देश को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अध्यक्ष नामित किया गया है तो वह है इंडिया। ट्यूनिशिया जनवरी 2021 में। किस संस्था को पीएम स्ट्रीट वेंडर के आत्मनिर्भर निधि के लिए कार्यान्वयन एजेंसी चुना गया है तो स्वनिधि के लिए सिडबी। कौन सी कंपनी भारत की पहली 150 अरब डॉलर के मूल्य की कंपनी बन गई, हाल ही में शुद्ध ऋण मुक्त भी हो गई है तो वह है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। किसको राष्ट्रीय लोक वित्त एवं नीति संस्थान का चेयरमैन नियुक्त किया गया है तो वह है उर्जित पटेल। रूस भारत चीन समूह के बीच में होने वाली आभासी बैठक में भारत की तरफ से कौन भाग लेने वाला है तो ministry of external affairs, minister of external affairs यानी कि विदेश मामलों के मंत्री आपके सुब्रमण्यम जयशंकर। जेएसडब्ल्यू सीमेंट ने सौरव गांगुली और सुनील छेत्री को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। 20वीं 100 टेक्नोलॉजी पायनियर्स कंपनी में किन दो भारतीय कंपनियों को शामिल किया गया? एक है जेस्ट मनी और एक है स्टेलैप्स। किसे R&D portal Satyabhama शुरू किया है तो वह है union minister of coal mines and parliament affair. किस देश के वैज्ञानिकों ने अध्ययन दल ने मिसियस क्वांटम उपग्रह का प्रयोग किया और पहली बार क्वांटम इंटेंगलमेंट पर आधारित लंबी दूरी के बीच में क्वांटम क्रिप्टोग्राफी सफलतापूर्वक प्राप्त की है तो वह है चाइना। विश्व शरणार्थी दिवस 2020 का विषय क्या है? एवरी एक्शन काउंट्स, और ये मनाया जाता है 20 जून को। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट current affairs और उम्मीद करता हूँ कि ये current affairs आपको पसंद आए होंगे। अभी के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye.